Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको एक केमिकल कंपनी बताऊंगा जिसमें आप लोग लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट कर सकते हो और पहले से खरीद के रखे हुए हैं तो भैया होल्ड कीजिएगा, आपको लॉस में बिल्कुल भी नहीं बेचना है। अब ये स्टॉक पचहत्तर सौ रुपया का होगा, दस हजार का भी होगा, लेकिन भैया आपको समय देना पड़ेगा। जब ये स्टॉक दो अढ़ाई सौ रुपए में ट्रेड कर रहा था तो मैं हजार रुपया का टारगेट दिया करता था। जब दो हजार रुपया के आसपास गया तो मैं पांच हजार का टारगेट दिया और जब तीन हजार रुपया के आसपास गया तो मैं पचहत्तर सौ का टारगेट दिया, लेकिन अभी तक पचहत्तर सौ का टारगेट अचीव नहीं हुआ है। और ये कंपाउंडिंग मशीन है जिसपे मैं कई सालों से वीडियो बना रहा हूं। आप लोग ऊपर के प्राइस में खरीदे हैं, किसी भी प्राइस में खरीदे हैं तो होल्ड कीजिएगा। ये केमिकल सेक्टर की कंपनी है जो INFOSYS, TCS, Bajaj finance, L N T, Infotech के जैसा रिटर्न बना के देगा। पैसा बनाना है तो आपको होल्ड करना ही पड़ेगा। आप अगर होल्ड नहीं कर पाते हैं तो फिर एक रुपया भी शेयर मार्केट में पैसे मत लगाइए, क्योंकि आपके हिसाब से कभी भी कोई स्टॉक नहीं चलेगा और ये सब तो चलता रहेगा, उठा पटक होता रहेगा। आप लोग ने देखा ना कि जब मार्केट चलना स्टार्ट किया तो चल ही रहा है, सिर्फ फ्राइडे को ही करेक्शन हुआ, एक दिन और करेक्शन हुआ था और बहुत जल्द निफ्टी फिर से लाइफ टाइम हाई लगाएगा। जितनी भी कंपनी है सभी स्टॉक फिर से लाइफ टाइम हाई लगाएंगे। तो जो लोग बेच दिए डेढ़ दो महीने पहले या फिर पैसा नहीं लगाए वो डेढ़ दो महीने बाद, तीन महीने बाद पछताएंगे और बहुत पछताएंगे, क्योंकि मैंने कभी नहीं बोला कि निफ्टी चौदह हजार आएगा, ग्यारह हजार आएगा। मैं आप लोग को हर वीडियो में बोलता रहा कि जितनी तेजी से मार्केट गिरा है भाई उतनी तेजी से रिकवर भी होगा। तो आप लोग किसी भी कंपनी को सेल मत कीजिए, सभी स्टॉक फिर से लाइफ टाइम हाई लगाएंगे। और मार्केट में पैसे लगाते हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए पैसा कभी मत लगाइए। हम कभी भी अपने वीडियो में नहीं बोलते हैं कि आप शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टमेंट कीजिए, क्योंकि मुझे पता है कि शॉर्ट टर्म में पैसा नहीं बनता है। और दस पांच परसेंट रिटर्न बनाने आए हो तो, तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकता। आप दस पांच परसेंट रिटर्न नहीं बनाएंगे, आप बीस परसेंट तीस परसेंट लॉस बुक करके निकलेंगे। तो उससे अच्छा है कि पांच लाख के जगह आप ढाई लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कीजिए, दस लाख के जगह आप पांच लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कीजिए, लेकिन लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट कीजिए। जिस तरह आप लोग प्रॉपर्टी खरीद के छोड़ देते हैं उसी तरह आप लोग शेयर खरीद के भी छोड़ दीजिए। बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि मेरा छूट गया, मैं बजाज फाइनेंस खरीद नहीं पाया, तो भैया उसमें गलती आपकी है। इसी तरह लोग कोविड में चिल्ला रहे थे कि जॉब नहीं है, मंदी है, सारी दुकानें बंद है, बजाज फाइनेंस 500 का हो जाएगा, रिलायंस 100 रुपया का हो जाएगा, निफ्टी 4000 का हो जाएगा, 2000 का हो जाएगा। क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। जब चला तो चल ही रहा है, डेढ़ सालों तक चला। जो मैं आप लोग को बोला था कि डेढ़ साल तक बुल मार्केट चलेगा, बजाज फाइनेंस जैसी कंपनी 6000 का हो जाएगा, हो गया। तो आप लोग थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्टमेंट करते रहिए, नहीं तो फिर ऊपर के प्राइस में ही खरीदेंगे। बजाज फाइनेंस अब 9000 की तैयारी कर रहा है, 10,000 की तैयारी कर रहा है, फिनसर्व पच्चीस हजार की तैयारी कर रहा है। फिर आप लोग को यही सब स्टॉक महंगा लगेगा। निफ्टी जब 15,700 के पास था मैं तभी बोल दिया था ये बॉटम बन चुका है, एक बार नहीं दो बार वीडियो बना के बोला था और मुझे गालियां भी पड़ी थी जब निफ्टी तीन चार सौ पॉइंट नीचे आया था, लेकिन वहां पे एक बाइंग लेवल था। लेकिन कई लोग हैं जो एकदम बॉटम पे खेलना चाहते हैं, तो ऐसे लोग तो इन्वेस्टमेंट कर ही नहीं पाएंगे और फिर ऊपर के प्राइस में खरीदेंगे। तो भी इस कंपनी का नाम है DEEPAK NITRITE, ये कंपाउंडिंग मशीन है। आप लोग अगर इस कंपनी में पैसे लगाएं, किसी भी प्राइस पे खरीदें तो भैया होल्ड कीजिएगा, ये स्टॉक फिर से लाइफ टाइम हाई लगाएंगे। कई लोग कमेंट करते रहते हैं कि दीपक नाइट्रेट मुझे लॉस हो रहा है, अब तो वीडियो बनाते ही नहीं हो। लेकिन भैया मैं इस कंपनी पे वीडियो तो बनाते रहता हूँ, पिछले हफ्ते वीडियो बनाया था। आप लोग किसी भी प्राइस पे खरीदें तो होल्ड कीजिए, लॉस बुक कीजिएगा तो फिर बाद में पछताइएगा। जब मार्केट गिरता है ना तो सभी कंपनी का शेयर गिरता है, लेकिन आप लोग चाहते हैं कि मैं जिस कंपनी पैसे लगाऊं उसमें कभी करेक्शन ही ना हो, तो ऐसा तो कभी होने वाला नहीं है। ये स्टॉक कोविड के पहले भी चल रहा था, कोविड के बाद भी चला और आगे भी चलेगा। आपके पास अगर पेशेंस नहीं है तो फिर आप पैसे नहीं बना पाएंगे, आप किसी कंपनी को होल्ड ही नहीं कर पाएंगे तो पैसे कहां से बनेगा। किस प्राइस से वीडियो बनाया था आप लोग का वीडियो प्ले करके भी दिखाना चाहूंगा। तो ये वीडियो मैं दो सौ पचहत्तर रुपए के प्राइस से बनाया था दो सितंबर दो हज़ार उन्नीस को, और मार्केट गिरने से पहले इस कंपनी का प्राइस पांच सौ रुपए के आसपास था। लेकिन भैया कोविड में इस कंपनी में अच्छा खासा करेक्शन हुआ था, तो कई लोग तो डर के उसी समय बेच दिए। BAJAJ FINANCE जैसी कंपनी को, एस्ट्रल पाइप, पॉलीकैब जैसी कंपनी को उसी समय बेच दिए, Dixon, Apple India, Alkyl Amines को उसी समय बेच दिए। तो भैया जो लोग बेच दिए वो तो परेशान हो रहे होंगे और फिर यही सब स्टॉक ऊपर के प्राइस में खरीद रहे होंगे। जब डर का माहौल रहता है भाई ना, तो आप लोग को डराया जाता है, लेकिन डर के माहौल में जो लोग भी पैसे लगाते हैं उनका पैसा बनता है। जो लोग उस समय चिल्ला रहे थे कि कोविड है, जॉब नहीं है, मंदी है, इतने लोग मर रहे हैं, सारी दुकानें बंद है, क्या हुआ? ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं वो पैसे बना लिए, और जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं वो पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, पचास परसेंट लॉस बुक करके निकल गए, और पचास परसेंट, तीस परसेंट लॉस बुक करने के बाद फिर वही कंपनी में फिर से पैसे लगाए। तो इसीलिए मैं बोलता हूं कि आप पांच लाख की जगह ढाई लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कीजिए, दस लाख की जगह पांच लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कीजिए, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए कीजिए। मार्केट कहीं नहीं जाने वाली है। आपका पैसा तभी किसी कंपनी में डूबेगा जब वो कंपनी में दिक्कत होंगी। दस कंपनी खरीदोगे तो दसों कंपनी तो खराब नहीं होंगी, दसों कंपनी में घोटाला तो नहीं होगा, बीस कंपनी खरीदोगे तो बीसों कंपनी में घोटाला तो नहीं होगा। और वैसे तो भाई गाड़ियां एक्सीडेंट होती हैं, तो क्या हम लोग गाड़ी ना खरीदें, रोड पे चलना बंद कर दें? इतने सारे लोग आईएएस की तैयारी करते हैं, सभी लोग तो आईएएस नहीं बन पाते हैं, लेकिन जो लोग अच्छे से पढ़ाई करते हैं, बारह पंद्रह घंटा पढ़ाई करते हैं, वो तो आईएएस बन जाते हैं। तो भैया बारह पंद्रह घंटा पढ़ने वाला आईएएस बनेगा, पांच मिनट पढ़ने वाला आईएएस बनेगा? आप पहले ये बताइए। जॉब तो अभी भी है, जो टीम अच्छा खेलती है वही टीम जीतती है। जिस दिन बांग्लादेश अच्छा खेलता है उस दिन बांग्लादेश भी जीतता है। तो आप अच्छी कंपनी खरीदना सीखिए और खरीद के भूलना भी सीखिए। तो आप लोग दीपक ने पैसे लगाइए, इस कंपनी का प्राइस पचहत्तर सौ होगा। कई लोग कमेंट करते रहते हैं कि तुम्हारा टारगेट अचीव कब होगा। ठीक है भाई, जब टारगेट अचीव होगा तो मैं आप लोग को भी बताऊंगा, चिंता मत कीजिए। फाइनल का टारगेट अचीव हो गया ना, जब चला तो छह हजार का हो गया, एल एन टी इन्फोटेक सात हजार का हो गया, BAJAJ FINANCE छह हजार का हो गया, आठ हजार का भी हो गया, अब दस हजार का भी होगा।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कांटेक्ट नंबर दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
और भी जो मैं आप लोग केमिकल कंपनी बताया हूँ उसमें भी आप लोग लॉस बुक मत कीजिएगा। आरती भी लाइफ टाइम हाई लगाएगा, एसआरएफ भी लाइफ टाइम हाई लगाएगा, अतुल लिमिटेड और भी जो मैं आप लोग केमिकल कंपनी बताया हूँ छोटी या बड़ी, सभी कंपनी फिर से लाइफ टाइम हाई लगाएंगे। ट्रेंड भैया अप है। अब जो ब्रेकआउट होगा मंथली चार्ट पे ब्रेकआउट होगा, तो पुल बैक हुआ है तो मंथली चार्ट पे जब ब्रेकआउट होता है भाई तो फिर 6-7 महीने मार्केट में तेजी ही रहती है और इन्हीं 6-8 महीनों में 10 महीने में कई सारी कंपनी डबल हो जाएंगे, ट्रिपल हो जाएंगे। तो जो लोग मार्केट से बाहर रहेंगे इस समय उनका तो ट्रेंड छूट जाएगा। तो मार्केट के अंदर रहिए, अगर पैसे बनाने हैं तो पुराने वीडियो का लिंक ही मिल जाएगा, यहाँ पे लिंक दिया हुआ है। और भी मैं कई सारी कंपनी वीडियो बनाया हूँ उसका भी लिंक मिल जाएगा। पचास हजार का PORTFOLIO का लिंक मिल जाएगा, 5 लाख का PORTFOLIO का भी लिंक मिल जाएगा। BLACK ROSE मैं पचास रुपए से वीडियो बना रहा हूँ, ADF FOOD दो सौ चौसठ रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ, CHEMCRUX पचास रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ भाई। मेरी वीडियो बनाने के बाद ये स्टॉक सत्रह अठारह गुना उन्नीस गुना हो चुका है, एक बार कॉर्पोरेट एक्शन भी हो चुका है, स्प्लिट भी हो चुका है। एडजस्टेड प्राइस के हिसाब से सोलह या सत्रह रुपए आ रहा है। BERGER PAINT तीन सौ दो रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ, RELAXO FOOTWERE चार सौ चालीस रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ और BERGER PAINT RELAXO FOOTWERE ये स्टॉक फिर से लाइफ टाइम हाई लगाएंगे। AAVAS FINANCIERS तेरह सौ छिहत्तर रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ, IGL दो सौ छियासठ रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ, MUTHOOT FINANCE पाँच सौ पांच रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ, FINE ORGANIC ग्यारह सौ आठ रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ। मेरा भैया छह हजार का टारगेट अचीव हो चुका है, अब मैं टारगेट बढ़ा के दस हजार कर दिया हूँ। तो अगर आपके पास FINE ORGANIC का शेयर है तो होल्ड कीजिएगा। आपका पैसा डबल हो रहा है या फिर ट्रिपल हो रहा है तो आप ये मत सोचिए कि बहुत बड़ा रिटर्न बना लिए, कुछ भी नहीं बनाया रिटर्न। POLYCAB छह सौ संतानवे रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ, आप लोग को पता होगा, आप लोग खरीद के भी रखे होंगे। तो ये भी एक बहुत अच्छी कंपनी है भाई, फिर से लाइफ टाइम हाई लगाएगा। DIXON TECHNOLOGY चार हजार रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ। मेरी वीडियो बनाने के बाद ये स्टॉक बीस बाईस हजार रुपए तक गया था, उसके बाद कॉर्पोरेट एक्शन हो गया, बोनस स्प्लिट हो गया, फिर से DIXON TECHNOLOGY का प्राइस बीस बाईस हजार हो जाएगा। HDFC AMC पंद्रह सौ रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ, पर ये स्टॉक चल नहीं रहे हैं भाई। हम आपको एक बात बताना चाहते हैं, HDFC AMC जिस दिन चलेगा उस दिन पांच या दस गुना होगा, डेढ़ दो सालों में तीन सालों में पांच या दस गुना होगा, डेढ़ दो सालों तक चलता रहेगा। ये आप लिख के रख लो, मैं अभी आपको बता दे रहा हूँ। GMM PFAUDLER सोलह सौ बिरासी रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ, ये भी एक बहुत अच्छी कंपनी है। मेरी वीडियो बनाने के बाद ये स्टॉक छह हजार रुपए तक गया था और अभी इस कंपनी में कॉर्पोरेट एक्शन हो चुका है, पर ये भी एक जीरो डेट फ्री कंपनी है। ICICI LOMBARD सात सौ सोलह रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ। AVENUE SUPERMART चौदह सौ तीस रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ। मेट्रोपोलिस तेरह सौ सत्तर रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ। अतुल लिमिटेड तीन हजार चार सौ सतासी रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ। HL Glascoat नौ सौ चौबीस रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ। कई लोग कमेंट करते रहते हैं क्या मुझे HL Glascoat में एवरेज करना चाहिए, एसआईपी करना चाहिए? तो भैया देखो, ये सब कंपनी में आपको एवरेज एसआईपी नहीं करना है, दस पंद्रह पच्चीस रुपए लगा के छोड़ देना है। आपको अगर एवरेज एसआईपी करना है तो डीमार्ट में कीजिए, एवेन्यू सुपरमार्ट में कीजिए, अतुल लिमिटेड में कीजिए, एसआरएफ में कीजिए। रूल को नहीं फॉलो करेंगे परेशान हो जाएंगे। एसआरएफ में मैं सत्ताईस सौ रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ। मेरी वीडियो बनाने के बाद ये स्टॉक ग्यारह बारह हजार रुपए तक चला गया था। बालकृष्ण इंडस्ट्री।
सात सौ पंचानवे रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ। ये भी एक बहुत अच्छी कंपनी है भाई, जिसमें आप लोग एवरेज भी कर सकते हो, एसआईपी भी कर सकते हो, कभी भी इस कंपनी में करेक्शन दिखाई दे तो मिंडा भी खरीद सकते हो भाई। एल एन टी इन्फोटेक सोलह सौ रुपए के प्राइस से वीडियो बना रहा हूँ, इसमें भी आप लोग एवरेज एसआईपी कर सकते हो। अभी आपको ये स्टॉक डिस्काउंट में मिल रहा है, फिर से L N T Infotech life time high लगाएगा। DEEPAK NITRITE लिमिटेड का अगर आप लोग पचास शेयर खरीदते हो तो बीस पच्चीस सालों में चवालीस पैंतालीस करोड़ बन जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो प्रिंसिपल अमाउंट जो मैं रखा हूँ वो एक लाख रुपए रखा हूँ, रेट ऑफ इंटरेस्ट फोर्टी परसेंट। लेकिन भैया जब इस कंपनी का प्राइस पाँच सौ रुपया के नीचे था, छोटी कंपनी थी, तो मैं साठ परसेंट का रिटर्न रखता था, आप लोग को पता होनी चाहिए। लेकिन इस समय मैं फोर्टी परसेंट रखा हूँ, लेकिन अगर ये बहुत छोटी कंपनी होती तो मैं सिक्सटी परसेंट से कम बिल्कुल भी नहीं रखता। अब कई लोग कमेंट करेंगे कि चालीस परसेंट बना के देगा ही नहीं, तो भैया देखो जब किसी कंपनी में तेजी होती है ना तो डेढ़ दो सालों तक, तीन सालों तक चलता ही रहता है। और अगर आपको लगता है कि चालीस परसेंट बना के नहीं देगा तो फिर आप मार्केट में क्या करने आए। मैं जब वीडियो बना रहा था ना दो सौ पचहत्तर रुपए के प्राइस पे, पाँच सौ रुपए के प्राइस पे, तो काफी लोग कमेंट कर रहे थे कि बहुत चला हुआ स्टॉक है, ये दिक्कत है, वो दिक्कत है। लेकिन जब हजार रुपया का हो गया तो फिर सबको अच्छी कंपनी लगने लगी, फिर सबको बोलने लगे कि हाँ DEEPAK NITRITE multi bagger stock है, ये है, वो है, फलाना है, ढिकाना है। जब यस यूनिवर्सिटी में जब वीडियो बना रहा था एक सौ सतासी रुपए के प्राइस पे, दो सौ रुपए के प्राइस पे, तो कई लोग बोल रहे थे चलेगा ही नहीं, चलेगा ही नहीं, चलेगा ही नहीं, अढ़ाई सौ करोड़ का मार्केट कैप है, ये दिक्कत है, वो दिक्कत है। कैंप के समय वीडियो बना रहा था तो लोग कमेंट कर रहे थे कि पच्चीस करोड़ का ये मार्केट कैप नहीं है, पचास करोड़ का ये मार्केट कैप नहीं है। तो भैया छोटा इन्वेस्टमेंट करने में क्या दिक्कत है अगर छोटी कंपनी है तो। टाइम पीरियड में रखा हूँ पच्चीस साल, और पच्चीस साल बहुत लंबा समय होता है। और आप यहाँ पे रिटर्न देख लो भाई, चौवालीस करोड़ निन्यानवे लाख, और ये चौवालीस करोड़ निन्यानवे लाख रातों रात नहीं बनेगा, पच्चीस साल लगेंगे। आप अगर जवान है तो बुढ़े हो जाएंगे। कई लोग कमेंट भी करेंगे कि मैं बुढ़ापे पैसे का क्या करूंगा, तो भैया आप रातों रात ही पैसे नहीं बना सकते हो। और किस तरह से रिटर्न बनेगा आप यहाँ पे देख सकते हो।
जो भी लोग मेरे लिंक से Demat Account ओपन कराएंगे उनको Intraday टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब का बेल बटन प्रेस करना, बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।